तो आज आपकी रिक्वेस्ट पर सिखाने वाला हूं srivalli. बहुत ही प्यारा सा, सॉफ्ट सा और स्वीट सा गाना है जो कि है धमाकेदार मूवी Pushpa से। और जिसने भी ये मूवी अभी तक नहीं देखी है तो फटाफट प्राइम पर देख लीजिए। तो चलिए सीख लेते हैं बहुत ही आसान तरीके से, स्टेप बाय स्टेप और नोटेशन के साथ। नमस्कार, मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं sikho saral. चलिए तो शुरू करते हैं। इस गाने को हम सीखेंगे मिडिल ऑक्टेव के ई नोट से। तो गाने से पहले एक म्यूजिक वाला पार्ट है, पहले हम उसको सीखेंगे और वो भी ई नोट से ही स्टार्ट होगा, मगर हायर ऑक्टेव के ई नोट पर। ठीक है, गाना हम स्टार्ट करेंगे मिडिल ऑक्टेव के ई नोट पर और जो म्यूजिक हम सीखेंगे वो सीखेंगे, स्टार्ट करेंगे हम हायर ऑक्टेव के ई नोट पर। ठीक है, तो पहले मैं आपको म्यूजिक वाला पार्ट प्ले करके दिखा रहा हूँ, फिर आपको एक एक लाइन कर कर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। देखिए, तो इस टोन को सीखने के लिए मैं रख रहा हूँ हारमोनियम की टोन। आप चाहें तो कोई भी टोन रख सकते हैं। वैसे सारंगी इसमें प्ले हुई है, सारंगी भी मैंने इसमें बजाई है, आप सारंगी भी रख सकते हैं। देखिए किस तरह से प्ले होगा, फिर मैं आपको बताऊंगा। देखिए पहली लाइन देखिए और आराम आराम से देखिए क्या क्या, सिंगल फिंगर से देखिए, E, G sharp, F sharp, फिर जी शार्प, फिर एफ शार्प, फिर ई, फिर डी शार्प। बस इस लाइन को थोड़ा तेज बजाना है, प्रैक्टिस में आ जाएगा, धीरे धीरे आप कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद दूसरी लाइन देखिए, इसमें क्या किया, इसको भी देखिए आराम से। इसमें कुछ अंतर नहीं है, इसमें हमने डी शार्प कम कर दिया। पहली लाइन में डी शार्प तक प्ले किया था, इस बार सिर्फ ई नोट तक प्ले करना है। देखिए, ठीक, बस ई नोट तक प्ले करना है। अब इसके बाद तीसरी लाइन, तीसरी लाइन कौन सी है, ये वही है, पहली वाली लाइन को हमें रिपीट कर देना, वही तीसरी लाइन है। ठीक है, अब इसके बाद चौथी लाइन देखिए, अब इसके बाद चौथी लाइन देखिए, चौथी लाइन को भी मैंने आपके लिए आसान कर दिया है, बस इतना। देखिए क्या किया, E, G sharp, C sharp, B और जी शार्प। ठीक है, ये लाइन मैंने आपके लिए थोड़ा इजी बना दी है। तो एक बार पूरे पार्ट पर नजर मार लेते हैं फटाफट। पहली लाइन, दूसरी लाइन, ठीक। इसके बाद तीसरी लाइन, पहली वाली लाइन रिपीट करनी है, और चौथी लाइन, ठीक। अब ये वाला जो पार्ट है ये रिपीट होगा। रिपीट होने के बाद थोड़ा सा अंतर आ जाएगा लास्ट में, ठीक है। लास्ट वाली जो लाइन है उसमें चेंज हो जाएगा, बाकी पूरा पार्ट वैसे के वैसे ही प्ले होगा। तो बस यही आपको ध्यान रखना है, जब इस पार्ट को रिपीट करेंगे तो लास्ट वाली लाइन चेंज हो जाएगी। कैसे होगी मैं आपको बताऊंगा, ऐसे प्ले होगी। ये भी मैंने आपके लिए इजी कर दिए, शॉर्ट कर दिए थोड़ा। देखिए क्या किया, ई जी शार्प बी, फिर उसके बाद सी शार्प, फिर ए, फिर बी, फिर जी शार्प, ठीक है, ठीक। तो म्यूजिक वाला पार्ट जो था वो आपका क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं गाने की तरफ। गाना हमारा स्टार्ट होगा मिडिल ऑक्टेव के ई नोट से। नोट वही रहेगा मगर मिडिल ऑक्टेव पर आ जाएंगे हम, ठीक है। टोन हम चेंज कर लेते हैं, पियानो की टोन रख लेते हैं। तो गाने की जो पहली लाइन है वो है नजरें मिलते ही नजरों से नजरों को चुराएं। पहले मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा, फिर आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। देखिए अब इसको आराम आराम से देखिए। नजरें मिलते ही नजरों से नजरों को चुराएं, को चुराएं, ठीक है। कंटिन्यू देखिए सिंगल फिंगर से, ठीक। इसके बाद लाइन है कैसी है हया तेरी जो तू पलकों को झुकाए। इसको देखिए, तो सुनने से आपको समझ में आ गया होगा ये लाइन सेम वैसे ही है जैसे इससे पहले हमने प्ले करी, नजरें मिलते ही नजरों से नजरों को झुकाएं, सेम वही लाइन है। तो वही आपको रिपीट कर देनी है, तो आपकी ऑटोमेटिक प्ले हो जाएगी, कैसी ये हया तेरी जो तू पलकों को झुकाए, ठीक है। बिल्कुल सेम लाइन है, डिट्टो। फिर भी अगर दिक्कत होती है तो स्क्रीन पर आपको नोटेशन दिखाई दे रहे होंगे, कौन से शब्द के नीचे कौन से नोट्स लगे हैं, वहां से भी आप देखकर समझ सकते हैं। अब इसके बाद लाइन है ये अलग है, देखिए, रब जो पोशीदा है उसको निहारे तू। ये स्टार्ट होगी हमारी ए नोट से, यहां से स्टार्ट करेंगे। देखिए, ठीक है, बहुत सिंपल लाइन है, चार नोट पर। रब जो पोशीदा है, है पे ध्यान दीजिएगा, दो नोट हैं ऐसे है, ठीक है। अब इसके बाद लाइन है उसको निहारे तू, ये भी सेम ऐसे ही है, देखिए उसको निहारे तू, सेम ऐसे ही है, ठीक है। तो रब जो पोशीदा है और उसको निहारे तू, दोनों सेम एक जैसी लाइन है। और इसके बाद लाइन है और जो गर्वीदा है उसको टाले तू, ये देखिए, तो ये लाइन फर्स्ट पार्ट सेम है, लास्ट में जो है वो थोड़ा अलग हो गया है। देखिए पहले तो वही है, और जो गर्वीदा है और जो गर्वीदा है, इतना तो सेम वही था जैसा हम पहले सीख रहे थे, ठीक है, इतना तो वही है। अब इसके बाद जो है उसको टाले तू, ये अलग हो गया, ये स्टार्ट होगा ई नोट से, उसको टाले तू, उसको टाले तू, ठीक है। इसके बाद जो लाइन आने वाली है तेरी झलक अशरफी, ठीक है, तो जो तू आएगा वो ऐसे होगा, तू ऊ, ऊ की मात्रा यहां पर आएगी, ठीक है। फिर से बता रहा हूं, जो एंड करेंगे आप उसको टाले तू, ये चीज ये चीज करेंगे तब आ, मजा आएगा आगे जो लाइन आप प्ले करेंगे, ठीक है। तो आप समझ गए अच्छे से, उसको टाले तू, और तू में जो ऊ की मात्रा है उसको तू ऊ, ऊ की मात्रा यहां तक, इस मिडिल ऑक्टेव के ई से हायर ऑक्टेव के ई तक आपको ऐसे लानी है, तू ऊ ऐसे, तब आगे लाइन शुरू करेंगे हम, ठीक है। ठीक है, इस तरह से प्ले करनी है। नेक्स्ट लाइन, अब इसको देखिए कैसे प्ले होगी, तेरी झलक अशरफी, ठीक, तेरी झलक अशरफी, समझ गए। इसके बाद srivalli, srivalli, srivalli ई, srivalli, ठीक। अब नैना डी नोट पर आ गए, नैना, ठीक। अब मदक बर्फी, मदक मदक, डी सी शार्प और डी, मदक। अब बर्फी, ब र फी ई, फिर से देखिए सिंगल फिंगर से कंटिन्यू, तेरी झलक अशरफी, srivalli, नैना मदक बर्फी, ध्यान से देखिए, ठीक, क्लियर। अब इसके बाद फिर से लाइन रिपीट है मगर थोड़ा अंतर हो जाएगा। देखिए देखिए स्टार्ट में ही होगी नोट से ही, मगर अंतर हो जाएगा। देखिए देखिए चेंज हो गई। देखिए तेरी झलक अशरफी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दो बारी तेरी में, फिर झलक में चाहे दो बार करिए चाहे तीन बार, ठीक, तीन बार कर लीजिए ज़्यादा अच्छा लगेगा। तेरी फिर झलक, अशरफी, ध्यान दिया आपने, अशरफी, इस तरह से प्ले करना है। अब अब srivalli, srivalli सेम था, ठीक। अब बातें करें दो हरफी, अब इसके बाद है हरफी, हरफी में भी चेंज है देखिए, ठीक, थोड़ा और खींचा गया, चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं बाद में, हरफी प्ले करने के बाद फिर ऐसे भी कर सकते हैं। और इसके बाद म्यूजिक आता है वही जो हमने स्टार्टिंग में सीखा था, वही आपको यहाँ पे रिपीट कर देना है। चलिए अब बढ़ते हैं अंतरे की तरफ। अंतरे की लाइन है सारा जमाना है मेरे पीछे, तो ये स्टार्ट होगी ई नोट से हायर ऑक्टेव के यहाँ से, ठीक है। सारा जमाना है मेरे पीछे, देखिए पहले होता हूं, फिर सारा जमाना है मेरे पीछे, देखिए हूं सारा जमाना है मेरे पीछे, ठीक। इसके बाद लाइन है पर ये दीवाना है तेरे पीछे, देखिए सिंपल सी लाइन है, वहीं से स्टार्ट होगी, पर ये दीवाना, सेम वैसे ही चल रहा है, जैसे जमाना था वैसे ही दीवाना है, ठीक है। इसके बाद है तेरे पीछे अलग हो गया, पीछे ए नोट पर आकर हम रुके हैं, पिछली लाइन में हमने बी नोट पर रुके थे, अब ए नोट पर, ठीक है, पीछे। अब इसके बाद सर ये झुकने ना दूं, ये लाइन बिल्कुल सेम वैसे ही है, सर ये झुकने ना दूं दुनिया के आगे। अब दुनिया के आगे थोड़ा अलग है, देखिए दुनिया के आगे, दुनिया के आगे। अब इसके बाद लाइन है पर तेरी पायल देखूं करके सर नीचे, बहुत ही प्यारी सी लाइन है, देखिए पर तेरी पायल देखूं, यहां तक तो सेम थी। अब करके सर नीचे, ये भी सेम ही है, करके सर नीचे। ठीक, अब इसके बाद लाइन है, कोरस की लाइन है, जल्दी जल्दी चलती है। ना तमन्ना हीरा पन्ना, मुझको है बस तेरा बनना, एक झलक तेरी आंखों में ख्वाब सजा जाए, इस तरह से है। और बहुत ही ईजी लाइन है ये, सिर्फ बी, सी शार्प और डी, इन तीन नोट पर ही लाइन है। मेरे ख्याल से ई का भी इस्तेमाल होता है बीच में। देखिए बहुत ही ईजी लाइन है ये, बहुत सिंपल सी लाइन है। देखिए, ना तमन्ना हीरा पन्ना, मुझको है बस, बस में ई नोट आ जाएगा, बस तेरा बनना, बनना। ठीक है, सिंगल फिंगर से देखिए कंटिन्यू। ठीक, अब इसके बाद लाइन है एक झलक तेरी आंखों में ख्वाब सजा जाए, ये लाइन भी स्टार्ट वहीं से होगी, बी नोट से ही, थोड़ी सी अलग है एंड में, बाकी सेम है। देखिए देखिए एक झलक तेरी आंखों में, अब ख्वाब सजा जाए, ये अलग हो गया, यहां से ख्वाब सजा जाए, ख्वाब सजा जाए, और सी शार्प पे एंड करेंगे। चाहे तो आप ना भी लगाइए, ऐसे ही प्ले करिए, ख्वाब सजा जाए। ठीक, और इसके बाद वही लाइन आ जाएगी शुरू वाली, तेरी झलक अशरफी srivalli नैना मदक बर्फी, वही लाइन आ जाएगी। दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो comment करके जरूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट कर लीजिए, और साथ ही साथ सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है, जो घंटी वाला निशान होता है, उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और अगर sikho saral पर आप और भी सुपरहिट सॉन्ग पियानो और हारमोनियम पर प्ले करना सीखना चाहते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपकी अगली फरमाइश के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।